कोई एक सीट जहाँ पर चुनाव हो चुका हो, आपने ये स्ट्रैटेजी के बारे में बताया।
आपने देखा नहीं मेरठ के प्रत्याशी जाने के बाद क्या ट्वीट किए थे? मेरठ के प्रत्याशी हारने गए, वो पहले ही स्वीकार कर ली उन्होंने हार, और स्वीकार हार कर करके सोचो क्या लिख करके चले गए थे वो ट्वीट। बाद में सुना है कि उन्हें डिलीट करना पड़ा।
आप Kannauj पर आते हैं, चुनाव हो चुका है, क्या रिपोर्ट आ रही है वहाँ से?
समाजवादी पार्टी अभी तक के सबसे अच्छे वोटों से Kannauj जीतने जा रही है।
एक आरोप लगाया गया कि अखिलेश यादव जी हर घटना को जाति से जोड़ देते हैं, जाति पर ही चुनाव चाहते हैं, और वो मैनपुरी में महाराणा प्रताप की प्रतिमा वाला मामला हो या Kannauj में मंदिर वाला मामला हो।
मैं बात समझ नहीं पाया, दोबारा पूछो मुझसे आप।
अखिलेश जी अब हर घटना को जाति से जोड़ देते हैं, ये बीजेपी ने कहा, चाहे वो मैनपुरी में महाराणा प्रताप की प्रतिमा वाला मामला हो या फिर Kannauj में मंदिर वाला मामला हो।
आ, ये मैं समझता हूँ आपको आधी अधूरी जानकारी है।
आप प्लीज बताएँ।
आ, समाजवादियों ने कभी भी जात के आधार पर कोई बात नहीं रखी और ना मैंने उस पर टिप्पणी की। चुनाव था हमारा, इसलिए मैंने कोई टिप्पणी नहीं की। लेकिन जिस तरीके का वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने काम किया है, आज के समय पे कोई कल्पना नहीं कर सकता। एक तरफ तो वो हमारे प्यारे मोहन मुख्यमंत्री जी हैं, उन्हें जगह-जगह घुमा करके वोट मांग रहे हैं, और उन्हीं के भाजपा के लोगों ने सोचो क्या कहा था, इस चैनल पे मैं नहीं कह सकता हूँ, बहुत प्रतिष्ठित और नेशनल चैनल है। क्या आप किसी जाति को इस तरह गाली दे सकते हैं? क्या इस तरह से आपका व्यवहार हो सकता है? और फिर सबसे बड़ी बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, Kannauj का जो मंदिर का मामला है, गौरीशंकर टेम्पल में जब मैं गया, वहाँ के जितने भी पुजारी और ब्राह्मण थे वो सब मना कर रहे थे कि मत धोइए इस मंदिर को, क्यों धो रहे हैं आप? वहाँ के जो पुजारी हैं, जब मैं पहला चुनाव लड़ा था तब भी उन्होंने मेरी पूजा कराई थी। जब भी मैं गया हूँ मंदिर में, उन पुजारी से मैं मिला हूँ, वो ब्राह्मण बहुत प्रतिष्ठित हैं, वो पूरे के पूरे मंदिर के पुजारी मना कर रहे थे कि मत मंदिर को धोइए, लेकिन बीजेपी के लोग मेरे जाने के बाद मंदिर धो रहे थे। और ये बीजेपी की मानसिकता कोई हम लोगों ने पहली बार नहीं देखी है। यहाँ पर मुख्यमंत्री आवास भी उन्होंने इसी तरीके से धोया था। तो इस बार भारतीय जनता पार्टी को जनता धोने जा रही है, इतना धोएगी वोटों से, इतना धोएगी वोटों से। और देखिए Kannauj में क्या धुलाई हुई है उनकी वोटों से। वो कह रहे पुलिस हमसे मिली हुई है, बताइए।
जब <laughs> हार गए बीजेपी वाले तो कह रहे हैं कि पुलिस समाजवादियों से मिली हुई है। इन बीजेपी वालों को अगर कोई निष्पक्ष अधिकारी काम करे, अगर निष्पक्ष काम भी करता है कोई अधिकारी तो कहते हैं विपक्ष से मिला हुआ है। सोचिए ये मानसिकता है भारतीय जनता पार्टी लोगों की, इससे घटिया मानसिकता और किसी की नहीं हो सकती।
ये तो सुब्रत पाठक ने आरोप लगा दिया कि पुलिस मिली हुई है, विजिलेंस बैठा दूंगा, देख लूंगा चुनाव के बाद।
अब वो जाए बैठाएं जाके, सरकार उनकी है, जो चाहे सो करें जा करके, रिजल्ट आ जाएगा, हार जाएंगे फिर क्या करेंगे।
उन्होंने आरोप लगाया कि आप चुनावी पर्यटन पर आए हैं और चुनाव खत्म होते ही चले जाएंगे।
कौन कह रहा है ये बात?
सुब्रत पाठक कह रहे हैं।
अब ऐसे अब मैं क्या बोलूँ ऐसे लोगों के बारे में।
क्या आप Kannauj सीट छोड़ के चले जाएंगे?
मैंने सुना है कि पान में भी नशा होता है क्या? मैं अभी तक तो ये सुना हूँ, साधारण पान खाए जाते हैं, पान साधारण होता है, लेकिन जिसके बारे में आप कह रहे हो, मुझे लगता है कोई बाहर की कोई ऐसी दवा आती होगी जो पान के अंदर मिला के खाते हैं। वो पॉलिटिकल टूरिज्म करेंगे हम लोग Kannauj में, वो भी सोचिए वर्ल्ड क्लास एक्सप्रेसवे दिया हो Kannauj को, मेडिकल कॉलेज दिया हो, पैरामेडिकल दिया हो, इंजीनियरिंग कॉलेज दिया हो, देश में पहली बार परफ्यूम के लिए परफ्यूमरी इंजीनियरिंग का अलग से कोर्स स्टार्ट किया हो, वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर मंडी का दिया हो, परफ्यूम म्यूजियम, परफ्यूम पार्क बनाया हो, वो टूरिज्म के लिए आए हैं। और जिस व्यक्ति ने एक ईंट नहीं लगाई, एक ईंट नहीं लगाई जिस व्यक्ति ने, सोचिए आप, आपको तो नाम भी नहीं लेना चाहिए, चैनल अपना खराब करो नाम लेकर उसका, आपके चैनल की रेटिंग डाउन हो गई अगर आपने उस व्यक्ति का नाम ले लिया तो। अब चैनल नाइन नहीं, अब आपका चैनल सिक्स हो गया, टीवी नाइन नहीं टीवी सिक्स, तीन नंबर कम हो गए।
अखिलेश जी, क्या नामांकन से पहले आपकी राहुल गांधी जी से कोई बात हुई थी कि वो अमेठी से नहीं अब रायबरेली से चुनाव लड़ेंगे, कोई चर्चा हुई?
नहीं, मे, मेरी कोई बात नहीं हुई, लेकिन बात कुछ हुई है, वो हम और आप यहाँ चर्चा नहीं कर सकते।
क्या ये बात सही है कि अमेठी और रायबरेली में बगैर सपा के सपोर्ट के गांधी परिवार कभी चुनाव नहीं जीत सकता?
समाजवादी पार्टी का संगठन है वहाँ, और आज से संगठन नहीं है उन लोकसभाओं में, बहुत पुराना समाजवादी पार्टी का संगठन रहा है। जब विधानसभा चुनाव समाजवादी पार्टी लड़ती है तो अक्सर वहाँ ज़्यादा सीटें समाजवादी पार्टी जीतती है दोनों क्षेत्र में। तो ऐसा नहीं कांग्रेस का संगठन नहीं है, कांग्रेस के लोग हैं और संगठन समाजवादी पार्टी का है। इस बार आप देख लीजिएगा, जब परिणाम आएगा तो समाजवादी पार्टी का संगठन और वहाँ के लोग भारतीय जनता पार्टी को बुरी तरह हरा के भेज रहे हैं दोनों लोकसभाओं में।